मैंने कल आपके लिए एक वीडियो बनाए था जिसमें मैंने आपको बताया था बेंको बडोधा का जो मुबाइल एप्लिकेशन है अब गठाव बेंको बढ़ोधा वर्ड मैं बेंको बडोधा इसमें कि लोगों के कमेंट आ रहे थे उस यदि वह आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा तो वीडियो क के डिस्क्रिप्सिन में जाहिए उसका सबसे पहला लिक दिया होगा पहले वो वीडियो देखिए उसके बाद में यह वीडियो देखिए उसमें मैंने क्या बताया था कि जो बीओ वी वर्ड जो नया एप्लिकेशन आया है उसमें नए नए फिचर जोड़े गए है पूरे बेंग का जो मोबाइल एप बदल दिया गया है तो उस एप में कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर हम तो इस एप को पहले से यूज कर रहे थे लेकिन आपके कहने पर या जो बेंक का नए अपडेट आया था उसको अपडेट करने के बाद में हम आटमेटिक लोगाउट हो गए है लोगाउट का मतल अपर यह आप मोबाइल एप्लिकेशन को यूज करना चाहते हो तो आप बेंक में जाकर बेंक अदिकारी से कह सकते हो कि सर मुझे एमकनेक्ट एप्लिकेशन यूज करना है तो वह आपको चार डिजिट का एक पिन दे देंगे उस पिन की मदद से आप आसानी से एमकनेक्ट यानि बियोबी वर्ड एप्लिकेशन को असनी से यूज कर सकते हो लेकिन अभी तो आप घर पे हो और आप इंटरनेट बेंक भी यूज करते हो बेंक अबड़ोदा की तो मैं आज आपको इस वीडियो में एसा तरीका बताने वाला हूँ जिसकी मद से आप यदि बियोबी वर्ड का आप चार डिजिट का पिन भी भूल गए हैं तो उसको आप वापस आपके से जनरेट कर सकते हो और यदि आपके पास डेविड काड अकाउंट नमबर और भी सारी डिटेल है तो आप दूसरी तरीके से लोगिन कर सकते हो लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके पास डेविड काड नहीं है और आपको एम कनेक्ट यानि वीओवी वर्ड एप्लिकेशन को यूज करना है तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिए वीओवी वर्ड का जो लोगिन चार डिजिट का पिन होता है उसको जनरेट करने के लिए आपको सबसे पहले ग यूजर आएडी डालके लेंगवेज इंग्लीष लोगईन पे क्लिक करना है साइन एन पस si Mats Ad rides नीचे आपको केफचा डालने के बाद में आपको लोगिन और पिकली कर देना है अब आपके सामने इंटरनेट बेंकिंग खुल के आ गई है तो यहां पे आपको उपर ओप्शन दिख रहा होगा अकाउंट, ट्रांसपर, बिल पेमेंट, इन्वेस्मेंट, सर्विस, सर्विस पे क्लिक करने के बाद में आपको mobile banking mconnect plus इस पे क्लिक कर देना है, यहां पे आपको उपर तीन ओप्शन दिये गए है registration, deregistration, reset mpin, तो यदि आपने सबसे पहले register करना चाहते हो, यानि पहली बार ही register करना चाहते हो तो registration पे आपको क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद में यहां पे लिखा वार है select customer id, तो आपकी bank overda की customer id है उसको आपको select कर लेना है उसके बाद में आपका नाम और mobile नमर बता रहा है और यहां पे आपको continue का icon दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है यहां पे सारी information आपके सामने आगई है, निचे confirmation detail में आपको transaction password डालके submit पे क्लिक करना है तो submit करते ही आपको एसा successful का message होगा, इसका मतलब है कि आपके mobile पे एक 4 digit का पिनाया होगा, जैसा मैं आपको screen पे दिखा रहा हूँ, इसा 4 digit का पिनाया होगा अब आपको क्या करना है, सबसे पहले वी ओबी word application को update कर लेना है, उसको login करना है आपको, जैसे आप enter करोगे उसमें, तो आपको automatically चार डिजिट पिन मांग लिया जाएगा, क्यूंकि वो आपके mobile के साथ लिंक हो चुका है, चार डिजिट का पिन, अब आपको account number debit card की कि किस लिए हमारी चैनल को subscribe कर ले, मैं इस पर जल्द ही वीडियो बनाने वाला हूँ, यदि वीडियो पसंद आया तो like कीजिए, यदि चैनल पसंद आया तो subscribe कीजिए, जय हिंद, जय बारत